कि कुछा के लिए अब ह कि लो विए कि में अबरिव से साथ हादिर हैं इस क्लास में हम जो ताफिक डिसकस करेंगे जो पंक्शन हम तौर करेंगे वह संपंक्शन एवरिज पंट्षन अकॉंट function और मेनी में function ठीक है तो चलो start देते हैं कि कि किस तरह हम इस function को apply करेंगे let's start now सबसे पहले आप image word को open कर ले image word को open करने के बाद आप इस function को apply करना चाहते हैं तो इसके लिए आप एक proforma create कर ले जिस proforma में आप इसको apply करना चाहते हैं अपनी मर्जी के मताविक आपको proforma create कर ले ठीक है तो मैं इस proforma में इस function को apply करना चाहता हूं some function, some function, average count, maximum and variable function ठीक है तो सबसे पहले आप यहाँ से marks enter कर ले जितने marks आप enter करना चाहते हैं जो candidates के लिए students के लिए ठीक है तो यहाँ पर सबसे पहले में marks enter करना चाहता हूं तो जब आप marks enter करेंगे अब आप एक एक function को आप यहाँ पर apply कर सकते हैं ठीक है तो चलो start देते हैं सबसे पहले some function हम apply करते हैं किस तरह इस function को हम apply करेंगे ठीक है तो इस function को apply करने के लिए आपने यहाँ पर layout टेब पर click करना होगा जोकि मैं table में काम कर रहा हूं ठीक है तो table क只 design भी आप यहाँ से देख सकते हैं और इसके layout भी आप इसको देख सकते हैं ठीक है और इसको आप open कर ले यहां से जो changes आप करना चाहते हैं वो आप कर ले ठीक है सबसे पहले sum function इसके लिए आप formula यहां से type कर ले by default जब आप formula पे click करेंगे तो by default sum function आपके सामने आएगा और यहां पर जो option जो argument है वो above है ठीक है तो हमें value add करनी है left side value value ठीक है चूंकि यह right side पर आता है और इसके value जो है वो left side पर आते हैं तो यहां से आप select कर ले left side ठीक है जब आप left click करेंगे फिर इसके बाद आपने ok button पर click करना है जब आप ok button पर click करेंगे तो यह sum इसने calculate किया 1,2,3,4,5,5 subject marks टोटल जो marks इसके calculate हो गए वो to 85 आगए ठीक है अब अगर आप इसके average calculate करना चाहते हैं तो यहां पर आप average भी calculate कर सकते हैं तो दूसरा function जो है हमारे पास यह है average function ठीक है इसको के सब्सक्राइब करेंगे यहां पर आप formula पर आप लिक करेंगे तो आपके पास यहां पर again by default some function आएगा लेकिन हम some function यूज नहीं करेंगे हम यहां से दूसरा function लेंगे वह कौन सा है average function सभूए करने और यहां से आपने अनने कोपन को डिृज़ करना होगा ठीक जाए करने कोस instinct सब्सक्सक्नदीक एप त kiss by अ यहां रिटिए करने यहां परहेंगे उनने यहांप तो फिर है छिए अफ यहां पर लिट करेंगे ठीक आप ऑक अथि Huge हैं या कितने नमबर यहां पर काउंट पंक्शन इसलिए हम इस्तिमाल करते हैं फार्मूला पर आप क्लिक करने के बाद इस पॉंचन को बिड़्ीट कर ले और फिर यहां से आप पंक्शन पाउंट सेलेट कर ले और जो वेलू आप एड़ करना चाहें वो लेप साइड वाली है ठीक है इस इकुल टू काउंट लेफ्ट यह आप देख सकते हैं पार्मूला और इसको आप यहां से ओके बटन पर क्लिक कर लें तो यह आपके नंबर को काउंट करेगा ठीक है फिर इसके बाद मैक्सिमम मेर्यू पाइंड आउट करनी है तो मैक्सिमम फंक्शन आप किस त और साथ-साथ एकुल टू सिंबल वियूप टाइप कर ले ओके बटनाप प्रेस कर लें तो यह मैक्सिमम वियू आपको यहां पर देगा ठीक है फिर इसके बाद मैनिमम वेल्यू कल्कुलेट करनी है तो वह भी आप फार्मूला के मिर्ट से कल्कुलेट कर सकते हैं एंटर किया प्रेस कर लें तो मैनीमम वेल्यू जो हुआ यहां पर कल्कुलेट हुई है वह है 48 वेल्यू ठीक है तो इसी तरीके से आप में सम पंक्शन एवरेज काउंट मैक्सिमम और मैनीमम पंक्शन भी आपको एपलाई कर सकते हैं ठीक है तो यह ता आज का ग्लास के किस सब्सक्राइब में एक्सेल की तरह सम एवरेज काउंट मैक्सिमम मैनीमम पंक्शन हम यूज करते हैं ठीक है तो अगर आपको मेरे वीडियो फसंद राए तो कार्णी सब्सक्राइब माई चैनल थैंक्स पावाचिंग झाल